टॉपिक नंबर फाइव, राजस्थान में स्थानीय स्वशासन, ग्रामीण एवं शहरी। राजस्थान में पंचायती राज ग्रामीण व्यवस्था। आधुनिक भारत में गवर्नर जनरल व वायसराय लॉर्ड रिपिन 1880 से अठारह ने सर्वप्रथम अठारह में स्थानीय स्वशासन की शुरुआत की। इस कारण रिपिन को देश में स्थानीय स्वशासन का पिता कहा जाता है। राजस्थान में बीकानेर पहली देशी रियासत थी, जहाँ 1928 में ग्राम पंचायत अधिनियम पारित कर ग्राम पंचायतों को वैधानिक दर्जा दिया गया। पंचायती राज व्यवस्था के महत्व को दृष्टिगत रखते हुए संविधान के अनुच्छेद 40 में भी इसका प्रावधान किया गया। पंचायतों की व्यवस्था के लिए राज्य में राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन एवं राजस्थान पंचायत समिति और जिला परिषद अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ बनाया गया। श्री बलवंत राय मेहता समिति जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित की गई। सिफारिशों की क्रियान्विति में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को सर्वप्रथम राजस्थान में नागौर ज़िले में तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन किया गया। उस समय राजस्थान के मुख्यमंत्री श्री मोहनलाल सुखाड़िया लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के प्रबल समर्थक थे। राजस्थान के बाद 11 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को आंध्र प्रदेश में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई। 1965 के बाद पंचायती राज व्यवस्था में गिरावट आने लगी, जिसका मुख्य कारण अधिकांश राज्यों में उनके चुनावों का बार बार स्थगित होना है। अधिकारों का विकेंद्रीकरण बहुत कम मात्रा में होना तथा वित्तीय साधनों में कमी होना था। श्री नाथुराम मिर्धा समिति की सिफारिशों के आधार पर तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे पारित किया गया। 27 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को यह अधिनियम मिजोरम, मेघालय, नागालैंड, जम्मू कश्मीर, दिल्ली, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र व मणिपुर के कुछ पहाड़ी क्षेत्रों को छोड़कर संपूर्ण देश में लागू हो गया। इस संशोधन अधिनियम के द्वारा संविधान के अनुच्छेद दो को नवे भाग के रूप में जोड़ा गया तथा ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, जिसमें पंचायती राज संस्थाओं के 29 कार्यों को सूचीबद्ध किया गया है। इस अधिनियम के द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक मान्यता प्राप्त हो गई। राजस्थान सरकार ने नया राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे तेईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे से लागू किया। राज्य में वर्तमान में दो सौ उनपचास समितियाँ हैं, नौ हज़ार एक सौ सतहत्तर ग्राम पंचायत व तैंतीस जिला परिषदें हैं। महत्वपूर्ण तथ्य, वार्ड ग्राम पंचायत में जितने पंचों की संख्या निर्धारित होती है, ग्राम पंचायत क्षेत्र को उतने ही भागों में बांटा जाता है तथा प्रत्येक भाग को वार्ड कहा जाता है।
वार्ड सभा, प्रत्येक वार्ड के पंजीकृत वयस्क मतदाताओं 18 वर्ष से अधिक आयु का समूह वार्ड सभा कहलाती है। ये ग्राम पंचायत की सबसे छोटी इकाई है। वार्ड सभा का अध्यक्ष वार्ड पंच होता है तथा वार्ड पंच की अनुपस्थिति में उपस्थित सदस्यों द्वारा बहुमत से निर्वाचित सदस्य वार्ड सभा का अध्यक्षता करना है। ग्राम सभा ग्राम सभा पंचायत क्षेत्र के पंजीकृत सभी वयस्क स्त्री पुरुष मतदाताओं से मिलकर बना समूह ग्राम सभा कहलाती है। बैठक ग्राम सभा की वर्ष में चार बैठकें होंगी जो 26 जनवरी 1 मई 15 अगस्त व 2 अक्टूबर के 15 दिन के अंदर होंगी। अध्यक्षता, ग्राम सभा की बैठकों की अध्यक्षता सरपंच द्वारा उसकी अनुपस्थिति में उप सरपंच तथा दोनों की अनुपस्थिति में उपस्थित सदस्यों के बहुमत से निर्वाचित सदस्य द्वारा की जाएगी। इंदिरा गांधी पंचायती राज संस्थान जयपुर तथा राज्य ग्रामीण विकास संस्थान का विलय कर इंदिरा गांधी पंचायती राज एवं ग्रामीण विकास संस्थान की स्थापना की गई। बिंदु, राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम, राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे व पंचायती राज नियम उन्नीस सौ छियानवे के अधीन। विवरण, ग्राम स्तर, निम्न स्तर 9177 ग्राम पंचायतें। संस्था का नाम ग्राम पंचायत, क्षेत्र अधिकार व गठन। क्षेत्र अधिकार व गठन गाँव या गाँव का समूह, सरपंच, उप सरपंच व पंच, सदस्य ग्राम सभा द्वारा निर्वाचित पंच, प्रत्येक वार्ड से एक पंच। सदस्यों का निर्वाचन, प्रत्येक वार्ड में पंजीकृत वयस्क सदस्यों द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचित। योग्यता न्यूनतम आयु 21 वर्ष, निर्वाचित न्यूनतम पंच 9, सदस्यों की संख्या 3000 से अधिक जनसंख्या पर प्रति 1000 या उसके किसी भाग के लिए दो अतिरिक्त पंच। सदस्यों द्वारा त्यागपत्र विकास अधिकारी को, अध्यक्ष का पदनाम सरपंच। चुनाव ग्राम सभा के सभी पंजीकृत मतदाताओं द्वारा बहुमत के आधार पर प्रत्यक्षतः निर्वाचित। अध्यक्ष द्वारा त्यागपत्र विकास अधिकारी को, उपाध्यक्ष उप सरपंच को। उपाध्यक्ष का चुनाव निर्वाचित पंचों द्वारा बहुमत के आधार पर अपने में से ही। उपाध्यक्ष द्वारा पद से त्यागपत्र विकास अधिकारी को। बैठकें प्रत्येक पंद्रह दिन में कम से कम एक बार। सरकारी अधिकारी, ग्राम सचिव, ग्राम सेवक। नेक्स्ट कॉलम, खंड स्तर पर। मध्य स्तर कुल दो सौ उनपचास पंचायत समितियाँ। संस्था का नाम पंचायत समिति, क्षेत्र अधिकार, विकास खंड ब्लॉक, गठन प्रधान, उप प्रधान व सदस्य। सदस्य, निर्वाचित सदस्य, पदेन सदस्य, सभी पंचायतों के सरपंच, राज्य विधानसभा सदस्य। सदस्यों का निर्वाचन पंचायत समिति क्षेत्र से प्रत्यक्षतः निर्वाचित। सदस्यों की न्यूनतम योग्यता 21 वर्ष। निर्वाचित न्यूनतम पंद्रह, सदस्य संख्या एक लाख से अधिक जनसंख्या होने पर प्रत्येक अतिरिक्त पंद्रह हज़ार या पंद्रह हज़ार या उसके भाग के लिए दो अतिरिक्त सदस्य। सदस्यों द्वारा त्याग पत्र प्रधान को। पदनाम प्रधान। अध्यक्ष का चुनाव केवल निर्वाचित सदस्यों द्वारा बहुमत के आधार पर अपने में से ही निर्वाचन। अध्यक्ष द्वारा त्यागपत्र जिला प्रमुख को, उपाध्यक्ष द्वारा उप प्रधान को। उपाध्यक्ष का चुनाव केवल निर्वाचित सदस्यों द्वारा बहुमत के आधार पर अपने में से ही किया जाता है। उपाध्यक्ष द्वारा त्यागपत्र प्रधान को। बैठकें प्रत्येक माह में कम से कम एक बार सरकारी अधिकारी, खंड विकास अधिकारी। नेक्स्ट कॉलम, विवरण, जिला स्तर, शीर्ष स्तर, तैतीस जिला परिषद। संस्था का नाम जिला परिषद, क्षेत्र अधिकार व गठन, एक जिला जिला प्रमुख, उप जिला प्रमुख सदस्य। सदस्य निर्वाचित सदस्य, पदेन सदस्य। ज़िले की सभी पंचायत समितियों के प्रधान और ज़िले के सभी लोकसभा, राज्यसभा व विधानसभा के सदस्य। सदस्यों का निर्वाचन जिला परिषद क्षेत्र के निर्धारित निर्वाचन क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचित सदस्य होते हैं। योग्यता, सदस्यों की योग्यता, आयु 21 वर्ष, निर्वाचित सदस्य संख्या 17, सदस्य निर्वाचित न्यूनतम 17, सदस्य संख्या चार लाख से अधिक जनसंख्या होने पर प्रत्येक एक अतिरिक्त एक लाख या उसके भाग के लिए दो अतिरिक्त सदस्य। सदस्यों द्वारा जिला प्रमुख को त्याग पत्र दिया जाता है। अध्यक्ष का पदनाम जिला प्रमुख, अध्यक्ष का चुनाव केवल निर्वाचित सदस्यों द्वारा बहुमत के आधार पर अपने में से ही। अध्यक्ष द्वारा त्यागपत्र संभागीय आयुक्त को, उपाध्यक्ष द्वारा उप जिला प्रमुख को। उपाध्यक्ष का चुनाव केवल निर्वाचित सदस्यों द्वारा बहुमत के आधार पर अपने में से ही। उपाध्यक्ष द्वारा पद से त्यागपत्र जिला प्रमुख को। बैठकें प्रत्येक तीन माह में कम से कम एक बार। सरकारी अधिकारी, मुख्य कार्यकारी अधिकारी। बिंदु, अध्यक्ष उपाध्यक्ष का पद से हटाना। इन्हें निर्वाचित सदस्यों द्वारा दो बटा तीन बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव पारित करके पद से हटाया जा सकता है। पदेन सदस्यों को अध्यक्ष, उपाध्यक्ष के निर्वाचन व उन्हें हटाने में भाग लेने का अधिकार नहीं। पंचायत राज्य संस्थाओं के प्रत्येक पद के चुनाव लड़ने के लिए योग्यता। न्यूनतम आयु 21 वर्ष, संबंधित निर्वाचन क्षेत्र का मतदान होना आवश्यक। 21 नवंबर उन्नीस के पश्चात किसी व्यक्ति के तीसरे संतान पैदा होने पर चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य। कोई भी व्यक्ति किसी भी पंचायती राज्य संस्था के एक से अधिक स्थानों के लिए चुनाव नहीं लड़ सकता। एक साथ एक से अधिक पंचायती राज्य संस्थाओं का सदस्य नहीं रह सकता। कोई भी व्यक्ति किसी पंचायत राज्य संस्था तथा संसद या किसी विधानमंडल का एक साथ सदस्य नहीं हो सकता। कार्यकाल उप सरपंच प्रधान जिला प्रमुख के निर्वाचन हेतु की गई बैठक की तिथि से पाँच वर्ष तक। नए चुनाव कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व नए चुनाव कराने आवश्यक। विघटन की स्थिति में चुनाव विघटन की तिथि से छह माह के भीतर चुनाव कराने आवश्यक। विघटन की स्थिति में कार्यकाल विघटन के पश्चात पुनर्गठित संस्था मूल संस्था की शेष अवधि के लिए कार्य करेगी। आरक्षण सभी पंचायती राज संस्थाओं एवं सभी नगर निकायों में सभी पदों पर अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़े वर्गों हेतु जनसंख्या के अनुपात में तथा सभी पदों पर सभी वर्गों की महिलाओं के लिए एक बटा तीन स्थान आरक्षित थे। पंचायती राज संस्थाओं हेतु यह आरक्षण राज्यपाल के अध्यादेशों द्वारा 11 अप्रैल 2008 को तथा नगर निकायों हेतु सितंबर 2008 में अब बढ़ाकर 50 प्रतिशत कर दिया गया। सभी आरक्षित पद चक्रानुक्रम से आवंटित कर दिए जाएँगे। इस हेतु विधानसभा में राजस्थान पंचायती राज अधिनियम में <clears throat> संशोधन विधेयक भी पारित कर दिया जाएगा। 25 अगस्त 2009 को राज्य मंत्रिमंडल ने पंचायती राज संस्थाओं में 21 से 35 वर्ष के युवाओं हेतु सामान्य वर्ग के लिए पाँच में से एक सीट 20 प्रतिशत तथा एससी, एसटी व ओबीसी के युवाओं के लिए तीन में से एक 33 प्रतिशत पदों को आरक्षित करने हेतु स्वीकृति प्रदान की है तथा राजस्थान पंचायती राज निर्वाचन नियम उन्नीस सौ चौरानवे के नियम छह व सात में संशोधन कर दिया गया है। आरक्षित करने हेतु आरक्षित वर्ग के किसी व्यक्ति को किसी पंचायत राजस्थान संस्था के अध्यक्ष पद से हटाए जाने पर उस वर्ग के सदस्य को अध्यक्ष बनाया जाएगा। चुनाव पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा इसका अध्यक्ष राज्य निर्वाचन आयुक्त होता है, जिसकी नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। राज्य निर्वाचन आयुक्त का कार्यकाल कार्य ग्रहण की तिथि से पाँच वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो होगा। राज्य निर्वाचन आयुक्त को कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की विहित प्रक्रिया से राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। प्रथम राज्य निर्वाचन आयुक्त श्री अमर सिंह राठौड़। वित्तीय व्यवस्था पंचायती राज संस्थाओं को वित्तीय संस्थान उपलब्ध कराने हेतु सुझाव देने के लिए राज्य वित्त आयोग का गठन राज्यपाल द्वारा किया जाता है। वर्तमान में माणिक चंद सुराणा की अध्यक्षता में तृतीय वित्त आयोग का 15 सितंबर 2005 को गठन।
महत्वपूर्ण तथ्य, जिला आयोग समितियाँ ज़िले की विकास योजना का निर्माण करने हेतु जिला प्रमुख की अध्यक्षता में गठित समितियाँ, इनमें से कुल 25 सदस्य होते हैं, जिसमें से तीन पदेन व दो राज्य सरकार द्वारा मनोनीत सदस्य होते हैं। पंचायती राज संस्थाओं द्वारा धनराशि का सदुपयोग सुनिश्चित करने हेतु विशेष ग्राम सभाओं के माध्यम से सामाजिक अंकेक्षण की व्यवस्था लागू की गई है। आदर्श ग्राम पंचायत और मिनी सचिवालय में नई अवधारणा में ग्राम स्तरीय कार्मिकों को ग्राम पंचायत की देखरेख में एक भवन में बैठाने की व्यवस्था है ताकि अपने कार्यों के लिए ग्रामीण गरीब को जगह जगह भटकना नहीं पड़े। मुख्यमंत्री ने सीकर ज़िले के पिपराली पंचायती समिति के मलकेड़ा गाँव में आदर्श ग्राम पंचायत कार्यक्रम का शुभारंभ किया। बिंदु, राजस्थान में नगरीय स्वशासन, शहरी स्वशासन। भारत में सर्वप्रथम नगरीय स्वशासन की स्थापना मद्रास में हुई। चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस को, जो 1 जून उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हुआ, द्वारा स्थानीय स्वशासन संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्राप्त। इसके तहत संविधान में भाग नौ का जोड़ा गया। इसमें अनुच्छेद दो सौ त से दो सौ त छ तक शामिल किए गए। संविधान में बारहवीं अनुसूची भी जोड़ी गई है, जिसमें 18 विषय शामिल किए गए हैं। शहरों में स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं का स्वरूप वहां की जनसंख्या के अनुसार निश्चित किया गया है। राज्य की पहली नगर पालिका अठारह ईस्वी में माउंट आबू में स्थापित की गई। नगरीय स्वायत्त शासन व्यवस्था नगर निकाय कुल एक सौ चौरासी। चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के अधीन जनसंख्या नगर पालिका एक सौ छियासठ, बीस हज़ार से अधिक किंतु एक लाख तक। नगर परिषद तेरह, एक लाख से अधिक व पाँच लाख तक। नगर निगम पाँच लाख से अधिक। अध्यक्ष, उप अध्यक्ष अध्यक्ष सभापति। नगर परिषद में सभापति। नगर निगम में महापौर, उपाध्यक्ष। नगर पालिका में उपाध्यक्ष उपसभापति। नगर परिषद में उपसभापति। नगर निगम में उप महापौर। वार्ड सदस्यों में पार्षद पार्षद पार्षद। नोट, वर्तमान में राजस्थान में पाँच नगर निगम जयपुर, जोधपुर, कोटा, अजमेर, बीकानेर हैं। अजमेर नगर निगम 30 जुलाई 2008 को बना व इसके प्रथम महापौर श्री धर्मेंद्र गहलोत बने। बीकानेर नगर निगम बनाने की घोषणा 15 अगस्त 2008 को बीकानेर में हुए राज्य स्तरीय स्वतंत्रता दिवस समारोह में की गई थी, जिसका गठन कर दिया गया है। इस निगम के प्रथम महापौर मकसूद अहमद बने। नगरीय स्वशासन की विभिन्न संस्थाओं से संबंधित प्रावधान। सदस्यों का निर्वाचन। वयस्क मताधिकार 18 वर्ष या से अधिक आयु के आधार पर वार्डों से प्रत्यक्षतः निर्वाचित प्रत्येक स्थानीय निकाय वार्डों में विभाजित होता है। प्रत्येक वार्ड से एक पार्षद चुना जाता है। सदस्यों की संख्या। नगर परिषद नगर पालिका में सदस्यों की संख्या न्यूनतम तेरह होगी। पार्षद की योग्यताएँ। न्यूनतम आयु 21 वर्ष, नाम उस क्षेत्र की मतदाता सूची में पंजीकृत हो। अध्यक्ष का चुनाव। नए संशोधन के अनुसार अध्यक्ष का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से शहर के पंजीकृत मतदाताओं द्वारा किया जाएगा।
उपाध्यक्ष का चुनाव निर्वाचित पार्षदों द्वारा अपने में से ही बहुमत के आधार पर अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को हटाना। एक बटा तीन पार्षदों द्वारा लाए गए अविश्वास प्रस्ताव को बहुमत से पारित करना। कार्यकाल पाँच वर्ष। विघटन। विघटन की किसी विघटन की स्थिति में विघटन की तिथि से छह माह में चुनाव कराने आवश्यक है। पुनर्गठित निकाय शेष अवधि के लिए ही कार्य करेगा। आरक्षण। सभी पदों पर सभी वर्गों के एक बटा तीन स्थान महिलाओं के लिए आरक्षित थे, जिन्हें सितंबर 2008 में राज्यपाल के अध्यादेश द्वारा 50 प्रतिशत कर दिया गया। राजस्थान नगर पालिका अधिनियम 2009 में भी इसका प्रावधान कर दिया गया है, परंतु उच्च न्यायालय द्वारा 6 जुलाई 2010 को इस आरक्षण पर रोक लगा दी गई। अतः 2010 में हुए चुनाव एक बटा तीन आरक्षण के आधार पर हुए। बिंदु, राजस्थान नगर पालिका विधेयक 2009 ये विधेयक विधानसभा में 27 अगस्त 2009 को पारित हुआ। ये पुराने नगर पालिका विधेयक का स्थान लेगा। इसमें नगर निकायों में महिलाओं को 50 प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया गया है। इस विधेयक में युवाओं को 20 प्रतिशत आरक्षण देने के लिए भी नई धारा इक्कीस ए जोड़ी गई है। अब सभी स्तरीय निकायों में महिलाओं को 50 प्रतिशत आरक्षण देने के लिए सभी निकायों में महापौर, सभापति एवं अध्यक्ष सभी वार्डों की लॉटरियाँ नए सिरे से निकाली गई हैं। इसके अतिरिक्त नए कानून में पालिकाओं को कई कर, सॉरी, कोई कर लगाने व अपना बजट खुद पारित करने का अधिकार दिया गया है। पालिकाओं के अधिकारियों के लिए नगर पालिका प्रशासनिक सेवा व तकनीकी अधिकारियों के लिए नगर पालिका तकनीकी सेवा गठित की गई है। नगर पालिका अधिनियम में संशोधन राइट टू रिकॉल का प्रावधान। राज्य विधानसभा ने 22 मार्च 2011 को नगर पालिका अधिनियम में संशोधन अधिनियम पारित किया। इसमें प्रावधान है कि किसी भी शहरी निकाय, नगर निगम, नगर परिषद या नगर पालिका प्रमुख के हटाने के लिए निकाय पार्षदों के तीन बटा चार बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव पारित करने के बाद जनमत संग्रह कराया जाएगा तथा जनमत संग्रह में अविश्वास प्रस्ताव के पक्ष में मतदान होने पर ही प्रमुख को पद से हटाया जा सकेगा। यह अविश्वास प्रस्ताव निकाय प्रमुख के पद ग्रहण की तिथि के दो वर्ष की अवधि से पूर्व नहीं लाया जा सकेगा। निकाय के उपाध्यक्ष को हटाने हेतु जनमत संग्रह की आवश्यकता नहीं है। इन संस्थाओं में उचित प्रतिनिधित्व हेतु प्रत्येक शहर कस्बे को विभिन्न वार्डों में बांटा गया है तथा प्रत्येक वार्ड से एक पार्षद का चुनाव किया जाता है। सभी निर्वाचित पार्षदों द्वारा अपने में से एक को उपाध्यक्ष चुना जाता है। इन शहरी स्थानीय निकायों पर संबंधित शहर की सफ़ाई, जल प्रदाय, सैनिटरी स्वास्थ्य आदि व्यवस्थाओं का जिम्मा है। 2 अक्टूबर 2009 को पंचायती राज व्यवस्था की स्वर्ण जयंती के उपलक्ष्य में नागौर में स्वर्ण जयंती समारोह मनाया गया। नगर विकास प्राधिकरण राज्य में नगर के सुनियोजित विकास हेतु नगर विकास प्राधिकरण अभी केवल जयपुर में ही है। जोधपुर में जोधपुर विकास प्राधिकरण की स्थापना 12 सितंबर 2009 को कर दी गई है। छावनी मंडल सैनिक छावनी में स्थानीय प्रशासन हेतु छावनी मंडल स्थापित किए गए हैं। छावनी मंडल भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय के सीधे नियंत्रण अधीन व पर्यवेक्षण अधीन है। इन पर राज्य सरकार का प्रत्यक्ष नियंत्रण नहीं है। राजस्थान में केवल नसीराबाद अजमेर के सैनिक छावनी में स्थानीय प्रशासन हेतु छावनी मंडल स्थापित है। छावनी बोर्ड का अध्यक्ष सेना का कमांडिंग ऑफिसर होता है। वस्तुनिष्ठ प्रश्न। प्रश्न एक, चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम संबंधित है। आंसर, शहरी निकायों को संवैधानिक दर्जा प्रदान करने से। दो, निम्न में से किस शहर में नगर निगम नहीं है? उदयपुर में है, जयपुर, बीकानेर, जोधपुर में। प्रश्न, राजस्थान में नगरीय स्थानीय निकायों का चुनाव करवाने का दायित्व है राज्य चुनाव आयोग को। प्रश्न, जिला परिषद के अध्यक्ष जिला प्रमुख का निर्वाचन होता है जिला परिषद के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा। राजस्थान में ग्राम पंचायत के निर्वाचित सदस्य कहलाते हैं पंच। राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था की मध्यम स्तर की पंचायती राज संस्था है पंचायत समिति। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संविधान में जोड़ा गया। ग्यारहवीं व अनुसूची व अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस। प्रश्न, राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था लागू करने वाले थे मोहनलाल सुखाड़िया। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को प्रभावी व सशक्त संवैधानिक स्थिति प्रदान की गई है? तिहत्तरवां। प्रश्न, ग्राम सभा है ग्राम पंचायत क्षेत्र में पंजीकृत समस्त मतदाताओं की सभा। प्रश्न, ग्राम पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। आंसर, ग्राम पंचायत क्षेत्र के पंजीकृत मतदाताओं द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा। प्रश्न, वर्तमान में राज्य में पंचायती राज संस्थाओं में समस्त पदों पर कितने प्रतिशत स्थान महिलाओं के लिए आरक्षित है? पचास प्रतिशत। प्रश्न, कौन सी नगरीय स्वशासन संस्था राजस्थान में अस्तित्व में नहीं है? आंसर, महानगर निगम। प्रश्न, शहरी स्वशासन निकायों को प्रभावी व सशक्त संवैधानिक स्थिति प्रदान करने वाला संविधान संशोधन अधिनियम है चौहत्तरवां। प्रश्न, राजस्थान में नगर परिषद व नगर निगमों की संख्या है तेरह व पाँच। प्रश्न, शहरी निकायों के निर्वाचित सदस्य कहलाते हैं वार्ड सदस्य, पार्षद। प्रश्न, पाँच लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहरों में स्थापित शहरी निकाय है नगर निगम। प्रश्न, नगर निगम का अध्यक्ष कहलाता है सभापति। प्रश्न, चौहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार नगरीय स्वायत्तशासी संस्थाओं का कार्यकाल होता है पाँच वर्ष। प्रश्न, नगर पालिका अधिनियम में संशोधन के बाद अब नगर निगम के अध्यक्ष का चुनाव होता है नगर के पंजीकृत मतदाताओं द्वारा प्रत्यक्ष रूप से। प्रश्न, एक लाख की आबादी वाले शहरों के लिए नगर निकाय है नगर पालिका। प्रश्न, शहरों में जन्म मृत्यु के पंजीयन का उत्तरदायित्व है शहरी निकाय। प्रश्न, राजस्थान के किस कस्बे में छावनी बोर्ड स्थापित है? नसीराबाद। प्रश्न, तिहत्तरवां व चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम संसद द्वारा किस वर्ष पारित किया गया? उन्नीस सौ बानवे। भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक थे लॉर्ड रिपिन। कौन सी नगरीय स्थानीय स्वशासन निकाय नहीं है? तालुका कमेटी है नगर पालिका town area committee, cantonment board. नगर परिषद का मुख्य कार्यकारी अधिकारी होता है आयुक्त। प्रश्न, शहरी निकाय यदि कोई कर आरोपित करना चाहे तो उसकी अनुमति लेनी चाहिए राज्य सरकार से। स्थानीय स्वशासन विषय है राज्य सूची। नगरीय स्वायत्त शासन की कौन सी इकाई अन्य इकाइयों की अपेक्षा अधिक स्वायत्तता का प्रयोग करती है? नगर निगम। प्रश्न, अधिसूचित क्षेत्र समिति की स्थापना कहाँ होती है? नए विकासशील नगर में। प्रश्न, एक नगर पालिका अधिकारी नहीं है। आंसर, विक्रय कर निरीक्षक है। स्वास्थ्य शिक्षा स्वास्थ्य अधिकारी, सफ़ाई निरीक्षक, चुंगी निरीक्षक। प्रश्न, कौन सा कर स्थानीय स्वशासन संस्थाएँ नहीं लगा सकती? आयकर लगा सकती हैं, जल कर, गृह कर, यात्री कर। प्रश्न, भारत में स्थानीय संस्था कौन सी नहीं है? आंसर, प्रशासनिक काउंटी है, नगर निगम, notified area committee, cantonment board. प्रश्न, पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की धारा तेरह के अनुसार एक लाख की जनसंख्या वाली पंचायत समिति में कम से कम कितने सदस्य चुने जाएँगे? पंद्रह। प्रश्न, राज्य में सबसे कम पंचायत समितियाँ किन जिलों में हैं? हनुमानगढ़, जैसलमेर। प्रश्न, पंचायती राज व्यवस्था में जिला प्रमुख अपने कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व ही अपना त्याग पत्र देना चाहे तो वह निम्न में से किसे अपना त्याग पत्र सौंपेगा? संभागीय आयुक्त। प्रश्न, राजस्थान में ग्राम पंचायत के उप सरपंच, पंचायत समिति के प्रधान व उप प्रधान तथा जिला परिषद के प्रमुख व उप प्रमुख का चुनाव किस विधि द्वारा होता है? परोक्ष। प्रश्न, पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे का मुख्य उद्देश्य क्या है? प्रशासन में जन सामान्य की सहभागिता में वृद्धि। प्रश्न, राजस्थान में पंचायतों के प्रथम चुनाव कब संपन्न हुए? 1960 में। प्रश्न, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया में आंसर, प्रत्येक व्यक्ति हर प्रकार का कार्य करने में स्वतंत्र होता है। प्रशासनिक, प्रशासन में जनता को आर्थिक से अधिक भागीदारी प्रदान की जाती है। सरकार का अस्तित्व ही समाप्त कर दिया जाता है।
प्रश्न, राजस्थान में जिला परिषद की आय का मुख्य स्रोत है। आंसर, पेयजल कर, मेलों हेतु लाइसेंस फ़ीस, कृषि उपज की मार्केट पर आधा प्रतिशत सरचार्ज। प्रश्न, राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना के तहत किया गया था? आंसर, द्वितीय। प्रश्न, निम्न में से किसने पंचायती राज को नए भारत का सर्वाधिक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक कदम घोषित किया? जवाहरलाल नेहरू।